परिचाए इस पार्ट में आप भिन्नों को दशमलव संख्याओं के रूप में दर्शाना दशमलव संख्याओं को विस्त्रित रूप में व्यक्त करना दशमलव संख्याओं को आरोही या अवरोही क्रम में लिखना दशमलव संख्याओं को जोड़ना, घटाना, गुणा करना और विभाजन करना भिन्न और दशमलव संख्याएं अप्रिता अपनी निजी डायरी के प्रिष्ठों को सजाने में व्यस्थ है उसकी डायरी के एक पेच की रेखाएं पेच को दस बराबर भागों में विभक्त करती है इस तरह हर भाग पेच का एक बटे दसवा हिस्सा दर्शाता है एक बटे दस को शून्ने दशमलव एक भी लिखा जा सकता है अता हम कह सकते हैं कि शून्ने दशमलव एक एक बटे दस की दशमलव प्रस्तुती है अप्रिता अपने स्कूल के जूते खरीदने अपने पिता के साथ जाती है दुकान में जूते की कीमतों को दशमलव संख्या के रूप में लिखा गया था वो आश्चर में पढ़ गई कि कीमतों में दशमलव का क्या मतलब होता है आईए देखते हैं हम जानते हैं कि सौ पैसे मिलकर एक रुपिया बनाते हैं यानि दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि एक पैसा एक रुपय का एक बटा सौवा हिस्सा होता है, इसे 0.0.01 के रूप में भी लिखा जा सकता है, आता 95 पैसे एक रुपय का 95 बटा सौवा हिस्सा होता है, हम 95 पैसे को 0.95 रुपए के रूप में भी लिख सकते हैं अता जूतों की कीमत में दशमलव का मतलब पैसे से है जब एक वस्तू के मुलिको मुद्रा के पदों में व्यक्त किया जाता है तब दशमलव का मतलब पैसे से होता है दशमलव प्रस्तुती वास्तविक जीवन में हम लंबाईयों और परिमाड़ों का वर्ण करने के लिए दशमलव का प्रयोग बहुत अधिक करते हैं आईए अब हम तरल राशियों, ठोस राशियों और लंबाईयों को दशमलव के रूप में दर्शाते हैं तरल राशियां सवीता की माँ उससे मदर डेरी से आधा लीटर दूद की थैली लाने के लिए कहती हैं जब वो इसे खरीदने के लिए गई तो बूद पर बैठा आदमी उसे एक पांसो मिली लीटर की थैली दे देता है सवीता उलजन में पढ़ जाती है कि क्या पांसो मिली लीटर और आधा लीटर बराबर होता है इस प्रश्न का उत्तर देने में सक्षम होने के लिए हमें सबसे पहले तरल पदार्थों को मापने के लिए इस्तिमाल की जाने वाली एकाईयों को समझना चाहिए आएए एक नजर डालते हैं एक लीटर बराबर एक हजार मिली लीटर होता है अता एक मिली लीटर बराबर एक बटे एक हजार लीटर जो की शून ने दशमलव शून ने शून ने एक लीटर के बराबर होगा एक हजार किलो लीटर जो की 0.001 किलो लीटर होगा। अब हम सवीता के भ्रहम की स्थिती पर फिर से आते हैं। 500 मिली लीटर बराबर 500 बटे 1000 लीटर होता है, जो की 5 बटे 10 लीटर यानि 0.5 या 1 बटे 2 लीटर लिखा जा सकता है। अधा 500 मिली लीटर दूद और आधा लीटर दूद बराबर होता है। सवीता को ये जान कर राहत मिली। ठोस राशियां अक्षय अपनी मा के साथ सबजी बाजार गया। वहां उसने देखा कि उसकी माँ 250 ग्राम और 500 ग्राम अलग-अलग सबजीयां खरीदी है। वहां खरीदी गई राशियों को किलो ग्राम में बताना चाहता है। ऐसा करने में सक्षम होने के लिए अक्षय को सबसे पहले ठोस राशियों की मातरा को मापने के लिए इस्तेमाल की जाने वाली इकाईवियों को समझना हूगा। एक ग्राम बराबर एक हजार मिली ग्राम होता है इसलिए एक मिली ग्राम बराबर एक पटे एक हजार ग्राम जो की शून्ने दशमलव शून्ने शून्ने एक ग्राम होगा एक किलो ग्राम बराबर एक हजार ग्राम होता है इसलिए एक ग्राम बराबर एक बटे एक हजार किलो ग्राम जो की शून्ने दशमलव शून्ने शून्ने आउखेलें कॉलम का का कॉलम खा से मिलान करें दशमलाव संख्याओं की तुलना दशमलावां को बेहतर ढंग से समझने के लिए हम अब निम्न की सहायता से दशमलाव संख्याओं की तुलना कर सकते हैं विस्तरित रूप और आरोही या हवरोही क्रम से आएए कुछ उदारणों को देखते हैं विस्तरित रूप से करन ने एक पैन बीस दशमलाव पांच शूनने रुपए का खरीदा जबकि रवी ने एक पैन बीस दशमलाव शूनने पांच रुपए का खरीदा किसका पैन सबसे ज्यादा महंगा है करन के पैन की कीमत बीस दशमलव पाँच शूनने रुपे है जो की बराबर है बीस रुपे और पचास पैसे के रवी के पैन की कीमत बीस दशमलव शूनने पाँच रुपे है जो की बराबर है 20 रुपए और 5 पैसे के चुकि हम जानते हैं कि 20 रुपए और 50 पैसे बड़े हैं 20 रुपए और 5 पैसे से अता करन का पैन अधिक महगा है आईए एक और समस्या को देखते हैं रवीना के परिवार में प्रति दिन 2.5 लीटर दूद की खपत होती है उसकी दोस्त करीना के परिवार में प्रति दिन 2000 मिली लीटर दूद की खपत होती है कौन से परिवार में अधिक दूद की खपत होती है रवीना के परिवार द्वारा खर्च किया गया दूद 2.5 लीटर है जो की 2 लीटर और 500 मिली लीटर के बराबर है करीना के परिवार द्वारा खर्च किया गया दूद 2,000 मिली लीटर है जो की बराबर है 2,000 बटे 1,000 लीटर यानि 2 लीटर के हम जानते हैं कि 2 लीटर और 500 मिलिलीटर बड़ा हुता है 2 लीटर से इस तरह रवीना का परिवार करीना के परिवार से अधिक दूद की खपत करता है आरोही या अवरोही क्रम निशान्त, मुकुल, पियूश और परिख्षित ने क्रमशा 3.5, 3.55, 3.45 और 3.05 किलो आम खरीदे किसने आम की अधिक्तम और निवनतम मात्रा खरीदी आये सबसे पहले दशमलव राशियों को अवरोही क्रम यानि मानों के घटते क्रम में जमाते हैं दशमलव संख्याएं हैं 3.5, 3.55, 3.45, 3.05 आये हम संख्याओं को फिर से लिखते हैं आओ खेले दशमलव संख्याओं को रेक्ति स्थानों में आरोही क्रम में उठा कर रखें दशमलव पर संक्रियाएं हम अब दशमलव संख्याओं पर निमने लिखित गणितिये संक्रियाओं का प्रदर्शन करते हैं जोड, घटा, गुणा, एवं भाग आये हम अपनी अगली स्क्रीन में उपर युक्त गणितिये संक्रियाओं को देखते हैं जोड, जयाँ ने अपने घर पर एक पारिवारिक समारो के लिए 50 लीटर खाना पकाने का तेल, 32.5 लीटर दूद और 41.25 लीटर रस खरीदा है उसके दूआरा लीटर में खरीदी गई कुल मात्रा कितनी है खाना पकाने का तेल खरीदा गया 50.05 लीटर दूद खरीदा गया 32.05 लीटर रस खरीदा गया 41.25 लीटर हम कुल खरीदी गई मात्रा प्राप्त करने के लिए तीनों राशियों को जोड़ते हैं जो 123.75 लीटर प्राप्त होता है जया ने कुल 123.75 लीटर सामान खरीदा घटाओ शिरी नारायन 42,345.79 रुपए वेतन कमाते हैं इस वेतन में से वह भविश्य निधी में 2317.52 रुपए का अंशदान करते हैं और कर यानि टेक्स के रूप में 4314.25 रुपए चुकाते हैं तो बताईए शिरी नारायन का शिश वेतन क्या है भविश्य निधी का अंशदान 2317.52 रुपए है टेक्स का भुखतान 4314.25 रुपए है हम कुल कटोती प्राप्ट करने के लिए दोनों राशियों को जोड़ते हैं जो 6631.77 रुपए प्राप्ट होती है कुल अरजित वेतन 42345.79 रुपए है हम शिश वेतन प्राप्ट करने के लिए अरजित वेतन में से कुल कटोती को घटाते हैं और 35,714.02 रुपए प्राप्ट करते हैं कटोती के बाद शिरी नाराइन के पास 35,714.02 रुपए शेश बचते हैं गुणा रजित की कार एक लीटर पैट्रोल में 12.05 किलो मीटर की दूरी तै करती है कार 5.05 लीटर पैट्रोल में कितनी दूरी तै करेगी 5.05 लीटर में तै की गई दूरी बराबर है 12.05 गुणे 5.05 के सबसे पहले हम 125 को 5 से गुणा करते हैं फिर हम 125 को 50 से गुणा करते हैं हम 6875 प्राप्ट करने के लिए दोनों गुणन फलों को जोड़ते हैं चुकि दशमलो बिंदू के बाद दो अंख हैं एक 12.05 में और दूसरा 5.05 में हम दाए से दो अंखों तक गिनते हैं और परिणाम में साथ से पहले एक दशमलो बिंदू लगाते हैं अता कार 5.05 लीटर पैट्रोल में 68.05 किलो मीटर की दूरी तै करेगी विभाजन अरुडा साथ दशमलो पांच किलो गराम चीने खरीदती है और इस पर 230.625 खर्च करती है एक किलो चीने की पिमत ग्याद कीजिए साथ दशमलो पांच किलो गराम चीने की पिमत 230.625 रुपे है एक किलो गराम चीने की पिमत पराबर होगी 230.625 भाग 7.5 के 230.625 को 7.5 से विभाजित करने के लिए हम सबसे पहले अंश और हर में 10 का गुणा करके हर का दशमलो बिंदू हटाते हैं दस का गुणा करने से दशमलो बिंदू एक अंक दाई और चला जाता है अता अब हम 230.625 को 75 से विभाजित करते हैं दिखाया नुसार दूनों संख्याओं को नीचे लिखें 230.625 के दो अंकों यानि 23 को एक साथ लिखें 230.75 से बहुत छोटा है अब पहले तीन अंकों यानि 230 को एक साथ लिखें 230.75 से काफी बड़ा है और 75 से तीन बार में विभाजित किया जा सकता है अता तीन को दाइं तरफ लिखें और 225 को 230 के नीचे लिखें घटाएं और घटाव पांच को नीचे लिखें 6 को नीचे लाएं नई संखिया 56 बंती है जो पिछट्र से काफी छोटी है अता शूने को तीन के दाइं और लिखें और दो को भी नीचे लाएं चुकि दो दशमलव बिंदू के बाद की संखिया है इसलिए शूने के दाइं और दशमलव लगाएं नई संखिया 562 बंती है जिसे 75 से 7 बार विभाजित किया जा सकता है घटाएं और घटाव 37 को नीचे लिखें पांच को नीचे लाएं नई संख्या 375 बनती है ये पांच से पूर्टिया विभाज है पांच को 7 के दाइं और लिखें और 375 को 375 के नीचे लिखें घटाएं चूकि घटाव शून है अता विभाजन समापती को दर्शाने के लिए अंत में क्रॉस का चिन्ह लगाएं अता एक किलो चीनी की खीमत 30.75 रुपे है आओ खेलें प्रशन को ध्यान पूर्वक पढ़ें तथा सही विकल्प पर क्लिक करें हमने क्या चर्चा की भिन्नों को दशमलव संख्याओं में व्यक्त किया जा सकता है तरल पदार्थों को मापने की एकाईया एक लीटर बराबर एक हजार मिलीटर एक मिली लीटर बराबर एक बटे एक हजार लीटर, जो की बराबर होता है शूने दशमलव शूने शूने एक लीटर के, एक किलो लीटर बराबर एक हजार लीटर, एक लीटर बराबर एक बटे एक हजार किलो लीटर, जो की बराबर होता है शूने दशमलव शूने शूने ए ठोस पदार्थों को मापने की इकाईएं लंबाई को मापने की इकाईयां 1 cm बराबर 10 mm 1 mm बराबर 1 बटे 10 cm बराबर 0.1 cm 1 मीटर बराबर 100 cm एक सेंटिमीटर बराबर 100 बराबर 0.01 1 कीलो मीटर बराबर 1 बटे 1000 कीलो मीटर बराबर 0.01 01 कीलो मीटर